Hello dear students, welcome you to our school, Satham Stas International School. तो बच्चों, आज हम Standard 1 की Mathematic Book में Unit 3 पढ़ाई करेगे. Unit 3 में Numbers from 21 to 100. तो बच्चों, आज हम Chapter 6 पढ़ेगे. Numbers from 21 to 50. 21 to 50 तक हम Numbers जैनेंगे. तो देखो, Read and Write across. इधर हमें पढ़ना है और लिखना है. तो इधर 21 to 50 तक Numbers दिया है. तो हमें इसको जो Spelling है 21 to 50 तक इस Spelling को हमें प्राटिस करना है. और इधर जो 21 लिखना है, इधर हमें 21 लिखना है, 22 लिखना है, 23 लिखना है. ये तक हम 50 तक हमें लिखना है अपने बूर्ट में. Next हम पढ़ेगे Regular Counting. Regular Counting के मतलब है नियमित हम गिंती जो करते हैं न क्रम की अंसर करेगे. Counting, Forward, Order and Write. हमें इधर Count करके लिखना है, Order की अंसर आगे आगे लिखना है. तो इधर 1 है, 1 के आगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. इधर 8 लिखना है, तो 8 के आगे 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. हमें आगे आगे लिखना है, देखना है, इधर विक्षर में एक बच्चा के से आगे आगे चरते हैं. तो 25 के, आगे 26, 27, 28, 29, 30, 31, 43, 44, 45, 46, 47, 48. नेस्ट हम करें रिवर्स काउंटिक, उल्टी किनती है, काउंट इन बेक्वर्ड, अर्डर अन राइट, हमें ये पीछे की क्रम क्यांसा लिखना है, पीछे बीछे लिखना है, तो इधर 50 लिखा है, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 43, 42, 41. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 9, 8, 7, 6, 35, 4, नेस्ट हम पढ़ेगे मेच, ता फॉलईंग, हमें क्या करना है, मेच करना है, उप़र देखो, फिगर लिखा है और नमबर लिखा है, हम फिगर को नमबर को हमें मेच करना है, तो देखो इधर 40 का स्वेलिंग लिखा है, हम नमबर को मेश करना है 40 next 28 के spelling लिखाए 28 को हमें 34 लिखाए 34 को मेश करना है 18 लिखाए 18 को मेश करना है 20 लिखाए 20 को मेश करना है next write the number that comes just after, just before, in between after जो आता है before जो पहले आता है और between जो 20 में आता है तो 7 के आते नमबर क्या है 8 11 का 12 32 का 33 41 का 42 28 का 29 39 का 40 उसके वीफ़र देखेगे 13 के वीफ़र नमबर है 12 24 का 23 29 28 34 का 33 36 का 35 48 के पहला जो है 47 let's between देखेगे between जो 20 में है 12 और 14 के बीच में कौनसा नमबर है 13 12, 13, 14 उसके 44 और 46 के वीफ़र नमबर क्या है 45 15, 17 का वीफ़र नमबर 16 18, 10 का वीफ़र नमबर 9 33 और 35 का वीफ़र नमबर 34 48 और 50 का वीफ़र नमबर 49 next पढ़ेगे put greater than, smaller than, or equal signs in the boxes box के अंदर हमें greater than, smaller than, or equal करेगे तो 6 और 5 तो 6 और 5 तो 6 बड़ा है तो हमें greater than करेगे उसके बाद 13 और 13 दोनों same है तो हमें इधर equal करना है 14, 17 17 बड़ा है तो हम इधर smaller than करेगे 14 चोटा है उसके बाद 18, 24 24 उसके बाद 39, 42 तो 39 smaller than 42 37, 32 37 बड़ा है 32 greater than रहे 29, 27, 29 बड़ा है तो 29 greater than 20, 26, 26 तो smaller than 42, 36, 42 बड़ा है तो greater than 40 और 40 इक्वाल है दोनों इधर इक्वाल करना है 36, 46 36 चोटा है न इसमें smaller than देना है 23, 32 smaller है 23 तो smaller than देना है 48, 48 इक्वाल है दोनों इधर इक्वाल है तेंक यू इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना है